उस लड़की ने झूठ पे झूठ, झूठ पे झूठ बोले हैं और उस परिवार को फिर से असासिनेट किया है जिन्होंने अपना बेटा खोया है। अगर आप इस इंटरव्यू को ध्यान से सुनेंगे तो आप देखेंगे कि इसमें कितनी गलत चीज़ें उन्होंने बोली हैं। सबसे पहली बात वो बोलती हैं उनके पिताजी के ऊपर और कहती नहीं, सबसे पहली बात उन्होंने ये बोली जब उनसे पूछा गया कि आपने ये इंटरव्यू क्यों किया, तो मैडम RiyaChakraborty कहती हैं कि सुशांत सिंह राजपूत मेरे सपने में आए, उन्होंने मुझसे निवेदन किया कि नहीं नहीं रिया तुम जाकर के इंटरव्यू दो, हिंदुस्तान को, तमाम जनता को ये बताओ कि तुम कितनी इनोसेंट हो, हमारा रिलेशनशिप तो बहुत अच्छा था, हम एक दूसरे से बहुत प्यार करते थे। और सुशांत की बात उन्होंने सुनी और उसके बाद वो इंटरव्यू देने आई। आप क्या इस स्टोरी पर विश्वास करेंगे? ये क्या धर्मा प्रोडक्शन की कोई, कोई पिक्चर चल रही है जिसकी स्टोरी लाइन उठा के तुम हमें सुना रहे हो? हिंदुस्तान की जनता को बेवकूफ़ बनाना इन्होंने वहां से स्टार्ट किया। वो बच्चा अपने पिताजी के सपने में नहीं आता, अपनी चार बहनों के सपने में नहीं आता जिन्होंने उसको पाला पोसा इस दुनिया में लेकर के आए, लेकिन RiyaChakraborty जो एक साल से उसकी जिंदगी को बर्बाद कर रही थी उसके सपने में आते हैं। उसके बाद मैडम RiyaChakraborty कहती हैं कि मैंने तो उसकी जिंदगी सुधारी, मैंने कभी उसकी जिंदगी बिगाड़ी नहीं। और ये भी सनसनीखेज खुलासा करती हैं कि 2013 से सुशांत सिंह राजपूत को डिप्रेशन था। अगर आपने उनके परिवार की बात सुनी हो, अंकिता लोखंडे जिसके साथ वो इतने समय तक रहे उसकी बात सुनी हो, तो उन्होंने ऑन रिकॉर्ड ये बात बोली है कि सुशांत को कोई डिप्रेशन नहीं था, वो डिप्रेस्ड हो ही नहीं सकता था। तो एक साल के अंदर RiyaChakraborty को के, के आने के बाद वो डिप्रेस्ड भी हो गया और अब वो 2013 की कहानी सुनाती हैं। उसके बाद जिस लड़के को इसने डिप्रेस्ड बोला, स्किज़ोफ्रेनिक बोला, बाइपोलर डिसऑर्डर बोला, ये सारी चीज़ें बोल के जब वो लड़का इस दुनिया से चला गया, उसको इतना तुमने बदनाम किया, उसके बारे में इतनी गंदी गंदी बात करी। अब तुमने दो चीज़ें और उस चीज़ में जोड़ दी। एक तुमने बोल दिया कि उस, वो क्लॉस्ट्रोफोबिक था, यानी कि उसको जहाज आदि में बैठने से बहुत डर लगता था, क्लॉस्ट्रोफोबिया होता था उसको, और उसके लिए वो दवाइयाँ खाता था, गोली खाता था। उस गोली का नाम भी इस मैडम को याद आ गया और कहती हैं कि उस दवाई जो था वो किसी प्रिस्क्राइब्ड मेडिसिन नहीं थी, वो अपने आप खा लेता था। मतलब सोचो आप, इतना पढ़ा लिखा, इतना इंटेलिजेंट लड़का, उसके बारे में ये इस तरीके की इमेज उसकी पोर्ट्रे कर रही है। और उसके बाद ये मैडम ये भी कहती हैं, जब जब ड्रग वाला एंगल आया, ड्रग वाला एंगल आया तो कहती हैं कि मैं ड्रग नहीं लेती, मैंने अपनी लाइफ में आज तक ड्रग्स नहीं करी, मुझे तो पता भी नहीं है ड्रग क्या होता है। बड़ी पाक साफ हैं आप। सारा ईडी ने जो व्हाट्सएप की चैट्स आपकी रिट्रीव करी हैं उसमें सारी ट्रेल निकल के आ रही है कि 2017 से तुम जो वो ड्रग पेडलर था गौरव आर्या, उसके साथ तुम्हारे कनेक्शन थे, तुम उससे ड्रग ले रही थी, वो भी वो ड्रग जो इंडिया में बैंड है, वो ड्रग्स का तुम इस्तेमाल कर रही थी, वो ड्रग्स तुम पी रही थी, लोगों को दे रही थी, तुम क्या कर रही थी ये तुम ही जानो। और अब पता चलेगा, सीबीआई पता चल करेगी, क्योंकि सीबीआई ने उसको समन भी कर दिया है। इसके अलावा देखिए उसने ये बात बोली कि सुशांत सिंह राजपूत को मैं ड्रग्स नहीं देती थी, लेकिन सुशांत सिंह राजपूत ड्रग्स करता था, वो ड्रग्स लेता था। आप सोचो वो लड़का, उसको तुमने अब ड्रग एडिक्ट भी बना दिया। शर्म नहीं आती इस लड़की को? वो बच्चा जो आप अपनी पैरवी करने के लिए इस दुनिया में नहीं है, तुम उसके बारे में इतनी गंदी गंदी बातें करोगे।
लेकिन मैम मैं आपसे सवाल ये ये भी पूछना चाहूँगा कि ये क्या मतलब रिया मीडिया को इस्तेमाल करना चाह रही है क्या? एक तरफ एक तरीके का रुख, एक तरफ एक, अगर उन्हें मीडिया में कोई बयान देना है या कोई इंटरव्यू देना है, क्यों नहीं एक प्रेस कॉन्फ्रेंस आयोजित करके सभी मीडिया हाउसेस को बुला के प्रॉपर रूप से जो भी उनके मन में सपने में आया या कुछ भी कहानी आई, वो क्यों नहीं सबके सामने बयां कर पाई?
देखिए, ऐसा है कि प्रेस कॉन्फ्रेंस वो करेगा और सबको मेन स्ट्रीम या यूट्यूब वाले सारे लोगों को वो बुलाएगा जिसने कोई गलती ना करी हो, जिसको सीधे नुकीले तीखे सवालों से कोई डर ना हो, है ना। वो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेगा, वो, वो पूरी मीडिया के सामने आएगा, वो पब्लिक के सामने आएगा। जो, जो चोर है, जिसने चोरी करी है, जिसने गलती करी है, जो इस, इस सारे क्राइम के पीछे है, जो अब, अब नारकोटिक्स का भी तुम्हारा सारा कनेक्शन निकल के आ रहा है, आपको लगता है वो लड़की आकर के सामने बोलेगी? वो तो ऐसे प्लान्ड सोचे समझे इंटरव्यूज ही देगी ना, स्क्रिप्टेड वो सारे क्वेश्चन आंसर्स थे, वही वो करेगी। ये इमेज करेक्शन जो है पीआर एजेंसी जो इनकी कर रही है, वो इमेज करेक्शन का काम, काम ये सारे लोग कर रहे हैं। मुंबई पुलिस से और वहां की सरकार से मैं ये पूछना चाहती हूँ कि जब बिहार के एक एसपी आपके यहाँ आते हैं, भारत के आईपीएस ऑफिसर दूसरे प्र-, प्रदेश से आपकी पुलिस को मदद करने के लिए, इस, इस केस की सच्चाई जानने के लिए, तो आपकी बीएमसी उनके हाथ में ठप्पा मार के उनको क्वारंटीन कर देती है। लेकिन जब एक पत्रकार साहब आते हैं तो उनके लिए आप रेड कार्ड कारपेट रोल करके उनको बोलते हैं सर आप जाइए ना, आपको तो ना हम क्वारंटीन करेंगे, हमारे जो सारे जो हमारे नियम का-, कायदे कानून है उनको हम ताले में बंद कर देते हैं, आप जाइए मैडम के घर और इंटरव्यू लीजिए। तो क्या महाराष्ट्र सरकार ने ये, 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 ये उनका इंटरव्यू प्लान करा है? क्या समझे हम इससे?
अच्छा, आपको क्या लगता है कि अभी पहला इंटरव्यू Rajdeep Sardesai ने ले लिया, जो सीए के टाइम पे मतलब बोलते हैं, शुरुआत में ये भी बोलते हैं कई अलग-अलग बातें सुशांत सिंह में कि ये तो इतना बड़ा केस नहीं है, सुसाइड है, नॉर्मल है, लेकिन अब जो इंटरव्यू लिया है वो इंटरव्यू किस बेस पे लेना चाहते थे, क्या उनका बेस था? क्योंकि उस इंटरव्यू का कोई निष्कर्ष या उसमें कोई बात तो सामने आ ही नहीं पाई।
नहीं, उस इंटरव्यू किस बेस पे इन्होंने लिया है यही जाने। जिन्होंने ये इंटरव्यू लिया है वो वो व्यक्ति हैं जिन्होंने पहले से ही ये डिसाइड कर लिया था कि सुशांत सिंह के मरने से कोई फर्क नहीं पड़ता है, उसकी रहस्यमयी मौत हुई है तो हुई है, ठीक है, मर गया मर गया, क्योंकि ये बड़े पत्रकार हैं, इन्होंने डिसाइड कर लिया कि he was not such a big star, तो उस इतना हाई तौबा जनता क्यों मना, म, म, मचा रही है। मुंबई की पुलिस की इन्वेस्टिगेशन इनको बिल्कुल सही लगती है। वो मुंबई की पुलिस जिसने 67 डेज तक एफआईआर नहीं करी, वो मुंबई की पुलिस जिनसे फे-, फरवरी से परिवार प्लीड कर रही थी, अ, कि आप, अ, एफआईआर कर लो, इस बच्चे की जान बचा लो, उसमें इनको कोई गलती नहीं लगती है। लेकिन जब मुंबई की पुलिस गलत करती है, परिवार के साथ गलत होता है, सुशांत मार दिया जाता है, दिशा सैलियन की हत्या हो जाती है और हिंदुस्तान के 130 करोड़ की जनता जागती है और प्रश्न करती है, तो सारी कमियां गलतियां इनको हिंदुस्तान की जनता में दिखाई देती है। उसी जनता में बाय the way जो इनको टीआरपी दे दे करके इनके, इनका जो न्यूज चैनल है उसको नंबर 1 बनाते हैं और इनको भी इन्होंने बड़ा पत्रकार बनाया। इसके अलावा इस, इस, इस जो पूरा जो ये जो, अ, अ, इंटरव्यू था, इसका जो मेन मोटिव था वो था RiyaChakraborty की इमेज करेक्ट करना और उसके परिवार की इमेज बिगाड़ना। आप उनके पिता के बारे में बोलती हैं कि तुमको इनको कैसे पता था कि, अ, सुशांत के, अ, क्या कहते हैं बैंक अकाउंट में 15 करोड़ रुपए थे, उसके पिताजी तो उससे बात भी नहीं करते थे, पिता पर एलिगेशन। बहन प्रियंका पर फिर से इन्होंने कल एलिगेशन लगाया कि नहीं उसने मुझे आके मॉलेस्ट किया था, मतलब तुमने उनके चरित्र का इतना बुरा हरण, हरण कर दिया, उनका कैरेक्टर तुमने असासिनेट कर दिया, तुम सती सावित्री हो गई, वो विलन हो गई, उसने तुम्हारे साथ बुरा किया, बुरा किया था तो तुम छोड़ के क्यों नहीं चली गई, तुम रही क्यों उस घर में, तुम उस घर में कंटिन्यू उसके बाद कर रही थी ना, तो चली जाती छोड़ के। उसके अलावा ये कहती हैं कि सुशांत सिंह राजपूत को डिप्रेशन हुआ क्योंकि वो अपनी माता जी की मृत्यु के साथ कोप नहीं कर पा रहा था। जो माँ इतने सालों पहले दुनिया को छोड़ के चली गई, स्वर्गवा-, स्वर्गवासी हो गई, उनको तुमने अपनी गंदी गंदी गेम में घसीट दिया।
उनको तुम, उनका नाम तुम उछालने लगी, तुमको शर्म नहीं आती और शर्म उन लोगों को नहीं आती जो इस तरीके के इंटरव्यू करके उसको ये बोल रहे हैं कि तुम इस तरीके की बातें करो। क्या क्या दिखाने की आप लोग कोशिश कर रहे हो? मैं तो कहती हूँ अच्छा ही हुआ तुमने इंटरव्यू किया ये, इससे RiyaChakraborty का एक और गंदा चेहरा सामने आ गया और उन लोगों का भी चेहरा सामने आ गया जो सच के साथ कभी खड़े नहीं हो सकते। ये बिल्कुल वही लोग हैं जो एंटी सी ए के नाम पर जब दिल्ली के अंदर दंगे होते हैं, दिल्ली जलाई जाती है, मासूमों की हत्या की जाती है, इरिस्पेक्टिव ऑफ रिलीजन, ये जो है उसका महिमा मंडन करते हैं, ये हिंदुस्तान को बदनाम इंटरनेशनल फोरम में करने की तैयारी करते हैं और एंटी सी ए के जो दंगे हैं उनको बड़े डिफरेंट तरीके से दिखाते हैं अपने माध्यम से। ये वो लोग हैं जो अफजल गुरु की फांसी जिनको बहुत गलत लगती है, ये अफजल गुरु के साथ खड़े हो जाते हैं, ये जाकर के उन लोगों के साथ खड़े हो जाते हैं जो जेएनयू में कहते हैं कि जंग जारी रहेगी भारत की बर्बादी तक। तो आप कैसे उम्मीद करेंगे कि ये एक बच्चा जिसकी नृशंस और रहस्यमयी तरीके से मौत हुई है उसके साथ न्याय दिलाएंगे तो रिया, RiyaChakraborty के साथ ही खड़े होंगे ना, अक्यूज्ड के साथ।
अच्छा मैम, जिस तरीके से ये और चैनलों पे इंटरव्यू दे रहे हैं, अर्नब गोस्वामी जो कि शुरू से ही इस केस को, जिन्होंने मेनली उनके चैनल के थ्रू उठा है ये पूरा केस, सीबीआई तक पहुंचा है, उनको क्यों नहीं देते या और इतने सारे चैनल हैं उन तक क्यों नहीं ये पहुंची?
अर्नब गोस्वामी जी को कैसे दे देंगे? वो तो सच पूछेंगे ना, वो तो दूध का दूध पानी का पानी कर देंगे। उनके ऐसे पॉइंटेड क्वेश्चन होते हैं, उनके क्वेश्चंस के आगे तो सिद्धार्थ पिठानी नहीं टिका, वो माइक निकाल करके भाग गया, संदीप सिंह भाग गया। तो अर्नब गोस्वामी के आगे अगर RiyaChakraborty बैठ जाएंगी तो हालत उनकी खराब हो जाएगी, बिल्कुल वही देंगी ही नहीं। आपने देखा था सिद्धार्थ पिठानी जब इंटरव्यू दे रहा था मिस्टर गोस्वामी को, और जब उन्होंने प्रश्न करने पूछने शुरू कर दिए तो उसको वो, वो हकलाने लग गया और भाग गया छोड़ करके। तो ये जो है उन्हीं लोगों को देंगे जो इनको स्क्रिप्टेड पूरे क्वेश्चन आंसर्स देंगे, क्वेश्चन तैयार किया जाएगा, बोला जाएगा कि इस तरीके के आप प्रश्नों का जवाब दो। और ये इमेज, इमेज करेक्शन वाला जो इनका ये पीआर वाला गेम कल चला है और चलना शुरू हुआ है, ये चलेगा नहीं अभी। टाइमिंग पर मुझे बहुत ज़्यादा वो है, मतलब जब आपका नारकोटिक्स वाला सारी कहानी सामने आती है, ईडी आपके सारे के सारे व्हाट्सएप के चैट्स रिट्रीव करती है, मतलब वो मैसेजेस देख के मैं हिल गई, मेरे को लगा कि बाप रे इसके पीछे ये, ये एक और एंगल है। अभी तक तो हम लोग ये सोच रहे थे कि साइफनिंग ऑफ सुशांत फंड और सुशांत के साथ ये करना, मतलब ये लड़की उसको उसकी बिना नॉलेज के, बिना उसकी जानकारी के ड्रग्स देने शुरू कर दिए थे, उसने उसको ड्रग दे रही थी। ये, ये एक बहुत बड़ा क्राइम है, ये हत्या का क्राइम है।
ये ड्रग्स वाला एंगल जो अभी पीछे दो तीन दिन से निकल के आया, उसके बाद सारी चैट्स आई, अब एनसीबी भी आज मुंबई पहुंच गई है जो जांच करेगी। मीडिया के सवालों का, इंटरव्यू के सवालों का तो इन्होंने बहुत एग्रेशन से जवाब दे दिया, लेकिन आज जो सीबीआई जांच कर रही है, इतने घंटों जांच चलनी है आज, उस उनके सवालों का क्या ये जवाब दे पाएंगे? क्योंकि ईडी के सवालों का जो जवाब ये दे नहीं पाए थे।
बिल्कुल कैसे जवाब दे पाएंगे आप बताइए ना। इनके लिए इन, ये, ये जो सच्चे लोग हैं, जनता है, उनके तक ये जवाब नहीं दे पाती हैं, उसमें ये रैटल हो जाती हैं। तो वो क्वेश्चंस जो होंगे बहुत ही कानूनी तरीके से सटीक प्रश्न होंगे और वो प्रश्न इनसे किए जाएंगे। ईडी ने भी इनको समन किया है, एक एक प्रश्न इनसे पूछा जाएगा। इनसे ये भी पूछा जाएगा कि 2017 से तुम गौरव आर्य जो ड्रग पेडलर है उसके तुम टच में हो, तुम्हारे सारे चैट्स के माध्यम से ये पता चलता है कि तुम जो है ड्रग लेने और देने के बिजनेस में थी, तुम्हारे पीछे तुम्हारे कौन से आका हैं, किस किन लोगों को, किनका तुम फ्रंट हो, कौन तुम्हारे पीछे है, कौन लोग ये कहानी गढ़ रहे थे। अब देखिए ये एक चीज है, सुशांत सिंह राजपूत की मौत ने ना बॉलीवुड का और मुंबई का एक बहुत ही गंदा चेहरा दोबारा से हिंदुस्तान के सामने ला करके खड़ा कर दिया है। ये जो ये जो वहाँ पर चलता है ना लव, सेक्स, धोखा और रेव पार्टीज और क्या कहते हैं अंडरवर्ल्ड का पैसा और माफियाओं का पैसा, ये है बॉलीवुड की सच्चाई और इसमें राजनेता भी शामिल होते हैं। मैं कहती हूँ चाहे जो भी हो, इनकी सच्चाई निकल के सामने आनी चाहिए, दूध का दूध पानी का पानी होना चाहिए ताकि कुछ भी गलती ये दोबारा से ना करें।
अच्छा मैम, ना आपको भी लगता है कि महाराष्ट्र और वो सारी चीज़ें वहाँ तक पहुँच गई है जो तिरानवे, पचानवे, बानवे के दौर में थी, जब दाऊद का खौफ रहता था मुंबई शहर में, क्या वैसा ही नेक्सस आज भी वो चलता आ रहा है?
देखिए, ये शुरू शुरू होने की कगार पे तो लग रहा है, शुरू होने की कगार पे तो लग रहा है, लेकिन मुझे, मैं ये जानती हूँ कि भारतवर्ष के अंदर अभी एक ऐसे प्रधानमंत्री बैठे हुए हैं जो हिंदुस्तान को कश्मीर से लेकर कन्याकुमारी तक अपनी माँ मानते हैं और वो कभी भी हिंदुस्तान की, भारतवर्ष की सरजमी पर कहीं पर भी किसी के साथ गलत नहीं होने देने दे, देंगे, चाहे कुछ भी हो जाए। और वो जो हैं जीते भी इस देश के लिए हैं, हम सब के लिए हैं और सब कुछ करते भी हैं। तो उनके रहते कितनी भी कोशिश कर रही है महाराष्ट्र में बैठी हुई सरकार जो गठबंधन की है।